हेलो welcome दोस्तों, DEVBHOOMI EDUCATION POINT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेकर आया हूँ आज के सेट में। कल हमने एक सेट आपको दिया था, इससे पहले मैंने बॉटनी चैलेंज के दो, सॉरी चैलेंज के दो दिए थे इसमें, तो आज भी आपके लिए चैलेंज है। यहाँ पर मैं थर्टी क्वेश्चन आप लोगों को देने वाला हूँ, तो आप फटाफट से क्या करेंगे, अपना अपना आंसर मेरे क्वेश्चन पढ़ने तक लगाएंगे। इसमें आपको पूरे सिलेबस से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आपका सिलेबस है उसमें से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन हमने इस सेट में रखे हुए हैं। तो तीस क्वेश्चन है, ये समझ लो कि आपकी परीक्षा है, आप इसमें से कितने अंक ला पा रहे हो और कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हो। तो फटाफट से आप मेरे साथ जो है आंसर क्लिक करेंगे। चलिए ज़्यादा बात नहीं करते, आगे बढ़ते हैं, बहुत महत्वपूर्ण आपके लिए प्रश्न होने वाले हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं, पहला प्रश्न है ओवरहेड प्रोजेक्टर क्या है? तो ओवरहेड प्रोजेक्टर क्या होता है दोस्तों? क्या ये एक हेडफोन है जिसमें ध्वनि सुन सकते हैं? बिल्कुल नहीं। कैमरा जिससे हम चित्र या स्थिर अवस्था को देख सकते हैं? बिल्कुल नहीं, ठीक है। और एक किताब, बिल्कुल ये तो बिल्कुल भी नहीं। एक ऑप्टिकल उपकरण है जिससे हम स्क्रीन पर छवियों को प्रक्षेपित कर पाते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। एक प्रकार से जो छवियां होती हैं, जो चित्र होते हैं, उनको हम क्या करते हैं, स्क्रीन में प्रक्षेपित करते हैं और वहाँ पर हमको फिर वो चीज़ें दिखाई देती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षा को संविधान की समवर्ती सूची में कब रखा गया? तो साथियों आपको पता होगा 1976 में इसको समवर्ती सूची में रखा गया, ठीक है। पहले जो है ये क्या हुआ करता था आपको पता होगा इसकी पूरी स्टोरी, और उसके बाद इसको जो है समवर्ती सूची में रखा गया। कब रखा गया? 1976 में। कौन से संविधान संशोधन हुआ था? 1976 में 42 संविधान संविधान हुआ, संशोधन हुआ था, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। आगे बढ़ते हैं, चलिए बात करते हैं निम्नलिखित में से सामाजिक परिवर्तन में निम्नलिखित में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण है? तो सामाजिक परिवर्तन में दोस्तों सरकार की, ईश्वर की, धर्म की या शिक्षा की? शिक्षा की है। शिक्षा क्या करती है? समाज को बदल सकती है, ठीक है, और मतलब अपना अहम रोल निभा निभाती है शिक्षा। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? यूजीसी अधिनियम 1956 की धारा 22 के तहत यूजीसी के द्वारा जो निर्दिष्ट हैं वो डिग्रियों को मान्यता दी जाती है, बिल्कुल 100% सही है। जगदीश कुमार को विश्व विश्वविद्यालय जगदीश कुमार को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो साथियों बिल्कुल सही जवाब है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होगा, ए और बी दोनों सही हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, माध्यमिक स्तर पर गति निर्धारक विद्यालयों का प्रस्ताव किस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में किया गया था? ठीक है, तो दोस्तों किस में किया गया था ये? 1986 में ना, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में ये किया गया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अच्छे शिक्षण वातावरण की शर्तें क्या होती हैं? ठीक है, अच्छा शिक्षण कब हो सकता है? अच्छा शिक्षक जो टीचिंग एनवायरनमेंट आप बना सकते हैं तो कैसे बना सकते हैं ना, तो उसमें विद्यार्थियों के प्रति शिक्षक सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करेगा तब आप कर सकते हैं, सही बात है। छात्रों की मनोवैज्ञानिक और शारीरिक सुरक्षा अगर मिलेगी तो वहाँ पर भी एक अच्छा टीचिंग एनवायरनमेंट बनेगा, ठीक है, एजुकेशनल एनवायरनमेंट बन सकता है।
तो चलिए बात करेंगे लर्निंग एनवायरनमेंट कह सकते हैं आप, ठीक है। तो अच्छा एक एनवायरनमेंट बनेगा पढ़ाई के लिए, शिक्षण के लिए, शिक्षक के लिए, छात्र के लिए, सभी के लिए, ठीक है। तो शिक्षक और छात्रों के बीच जो अंतःक्रिया है वो ही जो बेहतर होगी, यानी कि होगी इन दोनों के बीच, तो वो भी ठीक है, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही होने वाला है। आगे बढ़ते हैं। भारत में बाल संरक्षण और कल्याण के लिए आपातकालीन टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर क्या है साथियों? तो ये क्या है? 1098, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होगा, बाल संरक्षण और कल्याण के लिए, ठीक है, ये आपातकालीन टोल फ्री नंबर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह निषेध अधिनियम कब लागू हुआ था? तो साथियों ये कब हुआ था? 2007 में लागू हुआ था बाल विवाह निषेध अधिनियम, ठीक है, 2007 में लागू हुआ था। इसमें आपको थोड़ा डिटेल अगर हम यहाँ पर देखने की कोशिश करें तो ये उन्नीस सौ उनतीस के बाल विवाह निरोधक अधिनियम या फिर शारदा अधिनियम की जगह पर 1 नवंबर 2007 से लागू हुआ था, ठीक है। इस कानून में 1978 में संशोधन किया गया और जिसमें लड़कियों की शादी जो है 15 से 18 वर्ष के बजाय जो है अट्ठारह से सॉरी पंद्रह से अट्ठारह कर दिया गया था, लेकिन और लड़कों की 18 से 21 साल कर दी गई थी, ठीक है। ये कुछ यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं। अगर वीडियो क्लियर क्वालिटी नहीं है, थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा लो, है ना, तो यही हो सकता है। किसने शिक्षा की विधि में शब्दों की अपेक्षा अनुभवों पर बल दिया है? ठीक है, तो शब्दों की अपेक्षा अनुभव पर किसने कहा है कि अनुभव ज़्यादा महत्व रखते हैं, अनुभव ही सब कुछ है। तो साथियों यहाँ पर प्रकृतिवाद इसका सही जवाब है। प्रकृतिवाद कहता है अनुभव से ही बच्चा सीखेगा। अगर आग से जल गया करके उसको सिखाना है कि आग से जलते हैं तो उसको बताओ मत, उसको खुद जलने दो। एक बार वो खुद महसूस अनुभव कर लेगा तो उसको पता चल जाएगा कि इससे मतलब जलते हैं। आगे प्रकृतिवादी विचारधारा के अनुसार पाठ्यक्रम निर्माण का आधार निम्नलिखित में से क्या होना चाहिए? प्रकृति क्या कहती है दोस्तों? बालक के लिए है तो बालक ही होगा। यहाँ पर प्रकृतिवादी भी यही कहते हैं कि बालक के लिए है, बालक जो है समाज में खुद सीखेगा, अपने अनुभव सीख सीखेगा, उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। प्रकृति ही की, प्रकृति ही क्या है, उसकी शिक्षक है, प्रकृति ही उसका टीचर है। चलिए आगे बात करेंगे, साधु संगत, भ्रमण या सेवा कार्य, खेलकूद, शारीरिक शिक्षा, उद्योग, शिल्प और कौशलों की जो शिक्षा है तो ये क्या है? क्रियात्मक या व्यावहारिक है, परामर्श विधियाँ, केंद्रीयकरण विधियाँ या उपदेश की विधि। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इन सभी में क्या हो रहा है, क्रियाकलाप हो रहे हैं, एक व्यावहारिकता होती है, हो रही है। तो यहाँ पर क्रियात्मक एवं व्यावहारिकता बिल्कुल आसान सा सवाल है इसका। किस आयोग ने परंपरागत भारतीय समाज की शिक्षा के उद्देश्यों में आधुनिकीकरण को शामिल किया? तो देखिए परंपरागत भारतीय समाज की शिक्षा के उद्देश्यों में आधुनिकीकरण को किसने आ, किया था? तो दोस्तों ये कोठारी आयोग ने किया था। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल ठीक होगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई विद्यार्थी कक्षा में गलत प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे? ठीक है, आप तो क्या करेंगे, आप तो पकड़ के सीधे पेल देंगे, मुझे पता है, लेकिन आपको करना क्या है, ऐसा नहीं करेंगे आप विद्यार्थी को डांटेंगे नहीं, ठीक है, और विद्यार्थियों की मदद से प्रश्न को सही करेंगे। आ, हो सकता है, लेकिन हमको इनमें ऐसा होता है कि बिल्कुल सही आ, वो करना होता है, ठीक है। प्रश्न का कारण उत्तर पर प्रभाव समझाएंगे, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर इसके थोड़ा सा चांसेस लगते हैं, लेकिन दोस्तों आप क्या करेंगे, उसकी गलती बताएंगे, ठीक है। वो गलत प्रश्न पूछता तो उससे बोलेंगे कि ये गलत है, आप कौ, कौन सा ये गलत प्रश्न पूछ रहे हैं, इसमें ये गलतियां हैं, उदाहरण देकर समझा देंगे उसको, ठीक है। क्योंकि एग्जाम्पल कोई भी चीज़ है अगर उसका एग्जाम्पल दे दिया जाए तो वो फिर बहुत मतलब सही तरीके से काफ़ी प्रभावी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह शिक्षा प्रणाली कौन सी है जो जिसमें सभी छात्र शामिल हैं और सीखने के लिए उनका स्वागत और समर्थन करते हैं, चाहे वो कोई भी हो और उनकी क्षमताएं या आवश्यकताएं जो भी हों। तो यहाँ पर साफ साफ समझ में आ रहा होगा, तो समावेशी शिक्षा इसको कहा जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल ठीक होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि कोई विद्यार्थी त्यौहार मना रहा है तो निम्न में से कौन सी स्थिति विधि विविधता के उत्सव को दर्शाती है? देखिए सबसे पहले उत्तराखंड के स्कूल में ओणम मनाना। अब देखिए उत्तराखंड में ओणम तो उत्तराखंड का है नहीं ना, ओणम में भी केरला का है, ठीक है, तो केरला का है, यानी कि अगर उत्तराखंड के स्कूल में ओणम को मनाया जा रहा है तो इसका मतलब विविधता दर्शा रहा है, कहीं ना कहीं डाइवर्सिटी दर्शा रहा है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के स्कूल में होली ये तो नहीं है, क्योंकि होली तो ठीक है वहीं का है, मतलब पूरे देश का है। तमिलनाडु में पोंगल ये भी जो है ठीक है, ये वहीं का त्यौहार है। हरियाणा के स्कूल में रक्षाबंधन, रक्षाबंधन भी पूरा नेशनल त्यौहार है, सब जगह मनाया जाता है। लेकिन एक विविधता आपको किस में नज़र आ रही है, डाइवर्सिटी किस में नज़र आ रही है, उत्तराखंड के स्कूल में ओणम मनाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अनेकता में एकता का विचार किसने किया था? दोस्तों अनेकता में एकता का विचार जो है किनका था, जवाहरलाल नेहरू का था, ठीक है, ऑप्शन बी। व्यक्तित्व की किस परिभाषा से व्यक्ति के बाहरी पक्ष, अच्छा यानी होना चाहिए था, बाहरी पक्ष यानी शारीरिक रचना, रूप, रंग, शारीरिक बनावट आदि पर आधारित है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं दोस्तों, देखिए अगर कोई व्यक्ति है उसका बाहरी पक्ष काफ़ी खूबसूरत है, सुंदर है, कह सकते हैं एक ना लंबा चौड़ा है, अच्छा खासा है, रंग रूप कद काठी वगैरह, ठीक है, कोई व्यक्ति है, कोई लड़की है, तो सीधे देख के उसके प्रति प्रतिक्रिया निकलती है ना, अरे वाह कितना सुंदर है, अरे वाह कितनी सुंदर है, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये प्रतिक्रिया दृष्टिकोण परिभाषा से इसका संबंध है। आगे बढ़ते हैं, प्राचीन काल से आज तक शिक्षक को किस रूप में स्वीकारा जाता है? दोस्तों देखिए प्राचीन काल से आज तक शिक्षक को एक आदर्श व्यक्ति के रूप में स्वीकारा जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किसके अनुसार बुद्धि सीखने की योग्यता है? तो बुद्धि सीखने की योग्यता है किसने कहा था? बकिंघम ने कहा था, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होगा। और वुडवर्थ ने क्या कहा था, इसकी भी महत्वपूर्ण है। वुडवर्थ ने कहा था कि बुद्धि कार्य करने की विधि है, ठीक है, वुड से विधि, वुड और विधि से व से विधि। चलिए आगे बढ़ते हैं। गैरेट ने किस बुद्धि का संबंध पुस्तकी ज्ञान से होता है बताया था? तो गैरेट ने अमूर्त बुद्धि का संबंध बताया था।
ठीक है, कि पुस्तकी ज्ञान से होता है। गैरेट ने तीन प्रकार की बुद्धि बताई थी, मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि और सामान्य बुद्धि, ठीक है, सामाजिक बुद्धि। तो ये तीन प्रकार की बुद्धि में से उसने कहा था, ये तीनों तीन जो है उसी की बुद्धियाँ हैं, उसी ने बताई हुई हैं। लेकिन उसने कहा जो पुस्तकी ज्ञान है ये अमूर्त बुद्धि से इसका संबंध होता है। चलिए, बुद्धि परीक्षणों के माध्यम से हम बालक को क्या प्रदान कर सकते हैं? ठीक है, बालक को बुद्धि परीक्षण के माध्यम से वातावरण, खेलने की वस्तुएं, उनके अनुकूलन शिक्षा की व्यवस्था उपयुक्त में से उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो साथियों यहाँ पर सही जवाब क्या होता है, उसके अनुकूल शिक्षा की व्यवस्था हम कर सकते हैं। ठीक है, बुद्धि परीक्षण करेंगे हम, उसके माध्यम से हम पता करेंगे कि उसकी बुद्धि कितनी है, क्या है और किस प्रकार की बुद्धि है, उसका किस चीज़ में रुचि है। ठीक है, ये सारी चीज़ें उस फिर हम क्या करेंगे, उसके अनुकूल जैसी उसकी बुद्धि होगी उस हिसाब से हम क्या करते हैं, उसके लिए जो उचित शिक्षा होगी उसकी व्यवस्था करेंगे। निम्नलिखित में से योग्यता मापने में शामिल है। योग्यता मापने में बिल्कुल ठीक है, काफ़ी चीज़ें होती हैं इसके लिए इसके लिए इसमें माता पिता की व्यावसायिक स्थिति देखी जाती है, उसके घर की स्थिति कैसी है, किस माहौल में हो रहा है और इससे पूर्व उसने एजुकेशन कहाँ से ली है, किस प्रकार की एजुकेशन ली है, उसकी शारीरिक स्थिति क्या है, शिक्षक का अवलोकन उसमें किया जाएगा, विद्यार्थी द्वारा चयनित शौक और रुचि, उसके क्या क्या शौक है, क्या रुचि है, इन सारी चीज़ों का होगा। ठीक है, तो यानी कि उपयुक्त सभी इसका ठीक होगा। आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनर के स्किनर के अनुसार अधिगम यानी कि लर्निंग यानी कि सीखने का अर्थ क्या है? ठीक है, सीखने का अर्थ उसने कहा, स्किनर ने कहा सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की एक प्रक्रिया है। ठीक है, तो सामंजस्य या संयोजस्य लिखा है यहाँ पर, सामंजस्य होगा ये। ठीक है, उत्तरोत्तर सामंजस्य की एक प्रक्रिया है क्या, लर्निंग या सीखना, ये ध्यान रखना आपने। आगे बढ़ते हैं। शिक्षण के स्तर के आधार पर अधिगम के कितने प्रकार हैं? तो साथियों अधिगम के यानी कि लर्निंग के किसके शिक्षण के स्तर के आधार पर तीन प्रकार हैं। ठीक है, नंबर एक है स्मृति स्तर, ठीक है, दूसरा है अवबोध स्तर, ठीक है, अवबोध स्तर है, और तीसरा क्या है, चिंतन स्तर। ठीक है, चिंतन स्तर। तो ये तीन स्तर हैं। आगे बढ़ते हैं। किस सिद्धांत को नैतिक या तांत्रिक या यांत्रिक सॉरी यांत्रिक या साधनात्मक अनुबंध सिद्धांत के नाम से भी संबोधित किया जाता है? देखिए पढ़ने में जैसे मैंने अभी यांत्रिक को तांत्रिक बोल दिया था, ठीक है, तो कभी-कभी जैसे नैतिक लिखा तो मैं नैमित्तिक हो सकता है मेरे से बोल दिया जाऊँ, लेकिन कल मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें सांविधिक था एक, ये था इस प्रकार से, ठीक है, सांविधिक। तो क्या हुआ कि मैंने इसको संवैधानिक पढ़ दिया था, ठीक है, जल्दीबाजी होती है, कभी ध्यान किसी चीज़ में होता है, मैं कुछ और करने में फोकस कर रहा हूँ तो उस पर ध्यान नहीं गया, सीधे सीधे हम पढ़ लेते हैं। तो सांविधिक मैंने को संवैधानिक पढ़ दिया था, कमेंट आया था कि आप सही से पढ़ो, बच्चों ने थोड़ा सा डांट लगाई थी, तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, हो जाता है कई बार, ठीक है, कोशिश करेंगे कि गलतियाँ ना हो। चलिए, नैतिक या यांत्रिक या साधनात्मक अनुबंध सिद्धांत के नाम से भी जिसको जाना जाता है साथियों, तो वह स्किनर का क्रिया प्रसूत सिद्धांत को जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, यदि एक व्यक्ति अपने किसी कार्य, ज्ञान या अनुभव से कोई सामान्य नियम निकाल लेता है तो वो दूसरी परिस्थिति में भी क्या करता है, उसी नियम का प्रयोग कर सकता है। तो ये कौन सा है, तो उसने क्या कर लिया दोस्तों, उसका सामान्यकरण कर लिया। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सामान्यकरण का सिद्धांत ठीक हो जाएगा। ठीक है, एक प्रॉब्लम को उसने अपने ज्ञान से, अपने अनुभव वगैरह से एक मतलब सबको वो करके एक नियम बना लिया, एक नियम निकाला। जब उसी प्रकार की कोई अन्य समस्या आती है या कोई अन्य समस्या आती है तो वो क्या करता है, उसी नियम का प्रयोग करता है और फटाक से उसको हल कर लेता है या कोशिश कर लेता है। ठीक है, तो यहाँ पर सामान्यकरण का सिद्धांत होगा। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से बाल विकास की आवश्यकता क्यों होती है? बाल विकास की आवश्यकता पढ़ लेते हैं भाई, ऑप्शन में क्या दिया है। बाल विकास के अध्ययन के द्वारा बालक के जीवन को सुखी और समृद्धशाली बनाया जा सकता है, बिल्कुल बनाया जा सकता है, ठीक बात है। बाल विकास के अध्ययन के द्वारा बालकों से संबंधित समस्याओं को समझकर उनका समाधान किया जाता है, यह भी बिल्कुल ठीक बात है। बाल मनोविज्ञान के द्वारा अध्यापक और अभिभावक बच्चे में अधिगम की क्षमता का सही विकास कर सकते हैं, बिल्कुल ये भी ठीक बात है। यानी कि उपरोक्त तो सभी यहाँ पर ठीक हो जाएगा, फिर सभी इसने सही बातें की हैं। आगे बढ़ते हैं, सूक्ष्म शिक्षण का अर्थ क्या है? सूक्ष्म शिक्षण क्या होता है दोस्तों? शिक्षण का ही एक लघु रूप है सूक्ष्म शिक्षण, है कि नहीं? आपने बीएड के टाइम पे किया होगा। तो यहाँ पर एक मतलब ऐसी क्लास क्रिएट की जाती है, जैसे पूरी क्लास होती है उस तरीके का माहौल बना करके ये किया जाता है सूक्ष्म शिक्षण। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अ, सतत शिक्षा प्रक्रिया, ये छोत्रों लिखा है यहाँ पर, टाइपिंग मिस्टेक है, तो ये छोत्रों नहीं, ये छात्रों होगा। ठीक है, छात्रों, सतत शिक्षा प्रक्रिया, छात्रों और शिक्षक, छात्रों और शिक्षक की भागीदारी किस प्रकार के शिक्षा प्रणाली की विशेषताएं हैं? तो ये है औपचारिक शिक्षा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, सतत शिक्षा प्रक्रिया में छात्र और शिक्षक की भागीदारी होती है, तो ये औपचारिक शिक्षा होती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थि बाधा के कारणों से है। ठीक है, अस्थि बाधा की बात करेंगे, यानी कि हड्डियों से संबंधित कोई बीमारी, रोग या कोई कमी कुछ भी हो सकता है। ठीक है, अस्थि बाधा है उसको, तो जन्मजात अनियम अनियमितता के कारण ये हो सकता है, बिल्कुल ठीक है। अगर जन्मजात कोई बीमारी है या जन्मजात आप किसी के शरीर में ऐसी दिक्कत है तो वो वो हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। दुर्घटना के कारण अस्थि बाधा आ सकती है, बिल्कुल ठीक बात है, दुर्घटना के कारण भी ये हो सकता है। अगर कोई बीमारी हो जाती है किसी को तो उसकी वजह से भी हड्डियाँ क्षीण हो गई या कुछ प्रॉब्लम हो गई तो उससे भी ये हो सकता है, यानी कि यहाँ पर भी उपयुक्त सभी इसका सही जवाब होगा।
तो साथियों ये तीस क्वेश्चन थे, मुझे लगा कि बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, आप लोगों को मैंने ये क्वेश्चन दिए। अगर आपको भी वीडियो अच्छा लगा है, आपको लगा है कि वीडियो से आपको थोड़ी भी मदद मिली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं आप, जिससे हमारी भी मदद हो जाएगी। आप अपने एजुकेशनल ग्रुप्स में ये वीडियो शेयर कर दीजिए, ठीक है। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे बाकी नई इन्फॉर्मेशन, नई जानकारी और नए प्रश्नों के साथ। इसमें इतना ही है, धन्यवाद, जय हिंद।